नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं बात करने वाली हूँ एल्कलाइन फूड्स के बारे में और यह किस तरह आपके वज़न को घटाने में फ़ायदेमंद होते हैं दोस्तों, उसके बारे में भी बताऊंगी आपको। अच्छी सेहत के लिए शरीर में पीएच लेवल स्थिर होना चाहिए। अगर पीएच स्तर असामान्य हो जाए ना तो आपको कई हेल्थ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। शरीर में पीएच लेवल को सामान्य रखने के लिए एल्कलाइन डाइट यानी कि क्षारीय आहार लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। अक्सर लोग वज़न को कम करने के लिए डाइट प्लान करते हैं तो वह उसमें ऐसे खाने को शामिल करते हैं जो वह कम खाना पड़े। तो क्यों ना हम ऐसा खाना खाएं जो हम वाकई में जी भर के खा सकें और वह हमारे वज़न को भी कंट्रोल में रखे। उदाहरण के लिए खाने में सब्जियां, फल जिसमें कि एल्कलाइन की मात्रा अधिक है या बॉडी के एसिड को नियंत्रित रखता है दोस्तों, जिससे कि वज़न भी नियंत्रण में रहता है। इस डाइट में बहुत सारी चीज़ें आती हैं जैसे कि पत्ता गोभी, ब्रोकली, खीरा, गाजर, ब्रूसेल्स, शकरकंदी, मटर आदि। सिर्फ सब्जियां ही नहीं बल्कि कई सारे फल भी आते हैं जिसमें कि संतरा, अंगूर, एवोकाडो, आम, अनानास, सेब, नींबू शामिल होते हैं दोस्तों। इन सब में एल्कलाइन की मात्रा भरपूर होती है जिसको डाइट में शामिल करने से वज़न कम होने के साथ ही आप एनर्जेटिक भी महसूस करते हैं। आगे की जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। अक्सर लोग इस बात को लेकर चिंतित रहते हैं कि इसको कैसे खाएं, क्या खाएं इसमें। दोस्तों, अल्कलाइन डाइट कोई मुश्किल डाइट नहीं है बल्कि बहुत ही आसान और रोज़मर्रा में इस्तेमाल होने वाली डाइट है। इसके लिए सबसे पहले क्या करना होता है कि जब भी आप बाहर जाएं तो सबसे पहले अपने खाने में एक ग्रीन सैलेड का प्लेट शामिल ज़रूर कीजिए जिसमें कि नमक या फिर किसी प्रकार की ड्रेसिंग नहीं होना चाहिए। वहीं खाने की शुरुआत हमेशा हरी सब्जी और हरे सलाद से ही कीजिए दोस्तों। इसमें एल्कलाइन की मात्रा भरपूर होती है जो कि आपको एनर्जी देने के साथ-साथ वज़न कम करने में भी मदद करता है। जैसे अगर आप डिनर के लिए दोस्तों के साथ बाहर गए हैं और आपने चिकन या मटन ऑर्डर किया है तो उसके पहले ग्रीन सैलेड ज़रूर खा लीजिए। यही आपके सामान्य डिनर और लंच के साथ भी होना चाहिए। इसके अलावा नींबू में एल्कलाइन की मात्रा भरपूर होती है तो अपने पानी को एल्कलाइन बनाने के लिए उसमें नींबू का रस मिलाकर ज़रूर पीजिए दोस्तों। अगर किसी कारणवश आपको डिहाइड्रेशन हो गया है ना तो यह अल्कलाइन वाटर आपको हाइड्रेशन से निजात दिलाएगा दोस्तों।
वहीं इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि अगर आपको किडनी की समस्या है तो एल्कलाइन डाइट आपके लिए नहीं है। इस डाइट को शुरू करने के पहले अपने हेल्थ प्रोवाइडर यानी कि डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर लीजिए। इसके अलावा अगर आपको हृदय रोग है तो भी इस डाइट को ना लीजिए। फिर भी अगर आप इसे अपने जीवन का हिस्सा बनाना चाहते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर बात कर लीजिए। उसके बाद ही अपनी डाइट में किसी प्रकार का कोई बदलाव लेकर आइए। ओके फ्रेंड्स, अक्सर ऐसा होता है जब भी हम किसी तरह की डाइट फॉलो करते हैं ना, तो पहले दिन से ही उसे पूरी तरह से अपना लेते हैं। अल्कलाइन डाइट में ऐसा नहीं होता है। अगर आप ऐसा करेंगे ना तो शायद आप इसका पूरा फ़ायदा ना ले पाएँ। इसके लिए यह ज़रूरी है कि आप धीरे-धीरे ही बदलाव लाएं। अपनी डाइट को डाइट नहीं बल्कि लाइफ स्टाइल की तरह बदलें ताकि इसका आपको अधिक से अधिक फ़ायदा मिले। जैसा कि पहले दिन ही हर चीज़ में एल्कलाइन ढूंढने की ज़रूरत नहीं है आपको। ओके फ्रेंड्स, वहीं कुछ सामान्य श्वास की एक्सरसाइज करके आप अपने शरीर को एल्कलाइजिंग कर सकते हैं दोस्तों। सिर्फ डाइट पर काम करने से शरीर में परिवर्तन नहीं आता है। इसके लिए कुछ सामान्य व्यायाम करना भी अनिवार्य होता है। इसके लिए शरीर को एल्कलाइन किस तरह से करना होता है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आरामदायक अवस्था में बैठ जाएं। उसके बाद दो तक गिनने तक सांस को अंदर की तरफ लीजिए दोस्तों, और आठ तक गिने, सांस को रोक कर रखें दोस्तों। अब मुंह से चार गिनने तक सांस को छोड़ें। इस प्रक्रिया को दस बार अपनाएं। ऐसा करने से आपके शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ेगी दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी। आपको यह अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत।